कर दा चुकेगा तो कहते हैं कि इतना उपकार करने वाले हनुमान जी को मैं क्यों सोचूं कि इसका ब्याह होगे और बनवास होगे और इसकी घरवाली के पई चुरा के ले जाए और फिर लड़ाई हो इसका भाई बेहोसो और हम बूटिला करके दें तो कहते हैं कि ना ना मेरे हनुमान पर ये सब जंजट नहीं आवे मेरे उपर जो आया सो आया और आगे हनुमान मेरा बंबं करता रहे कोई इसके उपर संकट नहीं आवे तो कहा कि तब तो इसका करजा बना रहेगा कहा कि इसका करजा बना रहेगा उसको मैं कबूल करता हूँ लेकिन मेरे हनुमान पर कोई ऐसा दिन नहीं आवे बदत मांगने वाले दिन की नवबत नहीं आवे इसलिए भगवान राम रिनिया हो गए रिनिया राजा राम भे परवार सहित हनुमान है अनुमान पुछ संभव महावीर हनुमान से सुनो कान मन देके बड़े ध्यान से सब कुछ संभव महावीर हनुमान से सुनो कान मन देके बड़े ध्यान से सब कुछ संभव है बज़री हनुमान पालवान एक नंबर के बुद्धिमान एक नंबर के और विद्वान एक नंबर के पंडित एक नंबर के सुर्ज नारायन से इन्होंने वेद पढ़ा है सुर्ज नारायन से इन्होंने वेद पढ़े हैं सुर्ज नारायन से इन्होंने वेद पढ़े हैं पंडित अध्विती जस अखंडित लोक लोकन में अध्विती ये पंडित हैं अध्विती ये पंडित हैं इनके टकर का दूसरा कोई पंडित भी सुमें नहीं है जब रामजी से इनकी पहले पहल भेट हुई है किस किंदा में बालमी की रामएन में बर्णन है सुग्रीव जी ने भेजा है हनुमान देखो ब्रामण बनके जाओ और ये जो दोनों धनुसमान लिये हुए इधर आ रहे हैं ये मेरे शत्रू बाली के पक्ष से आ रहे हैं कि वैसे कोई ये कौन है पता लगाओ तो हनुमान जी बिप्र रूप धरिकप इतना गय हुँ ब्रामन का रूप घर करके आए और मात नाई पूछत अस्भय हुँ को तुम स्यामल गौर सरीरा छत्री रूप धिरह बन बीरा कठिन भूमी और कोमल पदगामी ऐसी कठिन भूमी में चलने वालों को तो पैर में बिवाय पट जाती है लेकिन इस कठिन धर्ती में चलने पर भी आपके चरन बड़े कोमल है कठिन भूमी कोमल पदगामी कवन हे तो बिचरह बन स्वामी ये तो राम चरित मानस में बालमी की रामयन में तो और बहुत प्रस्ल किये हैं अब राम जी कुछ बोल नहीं रहे हैं केवल लक्षमर जी की सुन रहे हैं और लक्षमर जी की और देख करके कहते हैं कि सुनो लक्षमर इतना बड़ा पंडित हमको आज तक कोई मिला नहीं था इतना बढ़ियां बोलने वाला हनुमान जी बोले जा रहे हैं आप प्रभु कुछ उत्तर नहीं दे रहे हैं सुन रहे हैं तो हनुमान जी को अंत में पूछना पढ़ा कि क्यों प्रभु आप मुझको इस लाइक नहीं समझते हो कि मुझे दो शब्द मुझसे बात कर सको मैं इतना बोल गया इतना पूछ गया आप बोलते क्यों नहीं है तब प्रभु ने कहा कि तुम इतना बढ़ियां बोल रहे थे कि सुनते सुनते मेरा मन नहीं अगा रहा था मन नहीं करता था कि मैं बोलू मन करता था कि यहीं बोले और हम सुने लक्षमण जी से कह रहे हैं कि लक्षमण इतना राम जी लक्षमण जी से कह रहे हैं और हम लक्षमण सरण जी से कह रहे हैं कि इतना बढ़ियां बोलने वाला राम जी कहते हैं कि मुझको अभी तक जीवन में नहीं मिला था तो कहा कि ब्राम्ण देव तुम इतना बढ़ियां बोल रहे हो कि मुझे बोलने का मन्य नहीं करता है मन करता है कि तुम बोलते रहो और हम सुनते रहे हम इसलिए नहीं बोल रहे थे कि हम बोलना सुरू कर देंगे तो तुम बोलना बंद कर दोगे तो तुम्हारी अम्रित मई मधुरवानी के लाभ से मैं बंचित हो जाऊँगा तो पंडित अद्वती जस अखंडित लोग लोकन में इन में ये सब दिश्चस्ता हैं क्यों हैं इसलिए कि मंडित ये मंडित हैं मंडित्मने सुशोवित हैं, इनमें मढ़ दिया है, किसने, जानकी ने, क्या मढ़ दिया है, अजर अमरे, ये बरदान से मढ़ दिया है, अजर अमरे, गुणनी दीशुत हो, करहीं बहुत रघुनायक छो, करहीं बहुत रघुनायक छो, तो पंडित अगृती, जस अखंडित लोक लोकन में, मंडित जानकी के बरदान से, सब कुछ संभव महदीर हनुमान से, ये तो मंडित जानकी के बरदान से, सब कुछ संभव महदीर हनुमान से, आग एक अपद, ब्याख्यान नहीं करूँगा, स्रीर लक्षमन शरण जी आचुके है, ब्यासकद्धी समालेंगे, आप लोग इनके भी बच्नामर से, लालाईत हो रहे होंगे, और हमको महराजी ने अग्या की है, अभी शरीर पूर्ण स्वस्थ नहीं है, आप्रेशन करा के मशीन लगवा चुके हो, थोड़ी सेवा करके, बानी को गिराम देना, आगे वाली पंक्तियां छोड़ूगा भी नहीं, दा देता हूँ, व्याख्या, तो महराजी से बार बार हम लोग सुनते रहते हैं, हनुमान जी, ग्यानिन में ग्यानी और भक्तों में अग्रगण्य है, ग्यानिन में ग्यानी और भक्तों में अग्रगण्य है, पहलवानन में अतुल पहलवान से, सब कुछ संभव महावीर हन्मान से, सुनो कान मन देके बड़े ध्यान से, सब कुछ संभव महावीर हन्मान से, सुनो कान मन देके बड़े ध्यान से, सब कुछ संभव महावीर हन्मान से, ओधर धरन, असरन के सरन कपी, ओधर धरन, असरन के सरन कपी, अव धर धरन, अव धर धरन मैंने, जी धर, धर में लाइक दक्तित नहीं है, उधर भी धर जाते हैं, और जल्दी रीज जाते हैं, प्रसन्न हो जाते हैं, कौन चीज से, लड़ू भोग लगाईएगा तब रह जाएगे, नारियल भोला भोड़िएगा इनके सामने तब रह ज ऐ, बोल कि ओ धर धरन, असरन के सरण कपी, रीज ये, रगुबर के गूणगान से, सब कुछ संभव आभी रह मां ये तोरी जे रघुवर के गुनगान से, सब कुछ संभव आंजने हनमान से किसी के भग में विधाता ने बेटा नहीं लिखा हो और अगर हनमान जी को पकड़ ले, हनमान जी के चरण का सहरा ले तो ब्रमा के लेख में पुत्र न भी लिखा हो तो हनमान जी अपने भी आईपी कोटा से उसको एलोट्मेंट देते हैं सुगटित घटा के अगटित हूँ घटा सके सुगटित घटा के अगटित हूँ घटा सके सुगटित भी घटा के ब्रमा जी का लेख मिटाने की सामरत है इनको मतलब क्या है विधी के विधान से सब कुछ संभव महावीर हनमान से इनको मतलब क्या है विधी के विधान से सब कुछ संभव महावीर हनमान से इन्हें प्रयोजन है क्या विधी के विधान से सब कुछ संभव आंजने हनमान से इनको मतलब क्या है विधी के विधान से जब प्रभु स्री राम अपनी सारी प्रजा को साथ लेकर दिमान पर बिठा बिठा कर अपने धाम ले जाने लगे तो हनुमान जी बोले कि प्रभुई दोवी को भी ले जा रहे हैं और हमको कहते हैं कि तुम यही रहो हम इस माता जानकी कि निंदा करने वाले धोगी से भी गए गुजरे है क्या बोले कि गए गुजरे हो इसलिए नहीं रख रहा हूँ यहां बोले तो कहा कि जब मैं धाम में रहता हूँ और मेरे भक्तों पर कोई संकट पड़ता है तो मुझे पुकारते हैं तो मुझे गरूल छोड़ छोड़ के दोड़ना पड़ता है बार बार और ये काम अगर तुम समाल लो साधुसंत के तुम रखवार तो मुझे को बार बार भागना दोड़ना नहीं पड़ेगा और मेरे भक्तों का संकट दूर हो जाएगा इसलिए इनका नाम हो गया संकट मोचन उलो स्री संकट मोचन हनमान जी महराजी की तो भक्तन के सहाए है तू रच्छक समर्थ जो भक्तन के सहाए है तू रच्छक समर्थ जो जो नियुक्त भै किस काम के लिए नियुक्त किये जाएं किसके द्वारा जो नियुक्त भै करुणा निधान से सब कुछ समभव महावीर हनमान से जो नियुक्त भै करुणा निधान से सब कुछ समभव महावीर हनमान से जो नियुक्त भय करना नीधान से, सब कुछ संभग महावीर हनमान से और उको तो जो कुछ अनुभव हुआ सो हुआ स्री महराज जी की कृपा से स्री गुर्देव की कृपा से हम लोगों में भी कई ऐसे बैठे हुए हैं जिनको अनुभव है इस बात का हनमान जी की कृपा का नारायन नेह नीधी मारूती के रिज़ती ही हनमान जी रिज़ जाए हनमान जी खुस हो जाए तो फिर और किसी को खुस करने की जरूरत नहीं है नारायन नेह नीधी हनमत के रिज़ती ही अधाये अधाये सुख सुगती की खान से सब कुछ संभव महाबीर हनमान सब कुछ संभव है बजरंगी हनमान सुनो कान मंदे के बड़े ध्यान से सब कुछ संभव है बजरंगी हनमान सुनो कान मंदे के बड़े ध्यान से सब कुछ सम्भव है बद रई हमाँ सिया राम राधे शाम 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 राध राधेश्याम, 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 र श्री गोरी शंकर भगवान की जै श्री हनमन्त लाल की जै श्री महराज्जी की जै श्री सरवसंत वैष्णों भगवान की जै मन सिताराम सिताराम रट रे तिरे संकट जाएंगे कट रे मन सिताराम सिताराम रट रे तिरे संकट जाएंगे कट रे फिर ना कुष जुलम कमाया प्रहलाज को बहुत सताया फिर ना कुष जुलम कमाया प्रहलाज को बहुत सताया आए नर सिंग खंब गया फट्रे मन सिकाराम सिकाराम रट्रे आए नर सिंग खंब गया फट्रे मन सिकाराम सिकाराम रट्रे तेरे संकट जाएंगे कत्रे मन सिताराम सिताराम रत्रे तेरे संकट जाएंगे कत्रे मन सिताराम रत्रे तेरे संकट जाएंगे मन सिताराम रत्रे तेरे संकट जाएंगे कत्रे मन सिताराम रत्रे तेरे संकट जाएंगे कत्रे मन सिताराम रत्रे तेरे संकट जाएंगे कत्रे मन आरत बचन कहा, अब जाए नकस्ट कहा, द्रोप दीने आरत बचन कहा, जो सासन का बल गया घटरे, मन सिकाराम रचने, जो सासन का बल गया घटरे, मन सिकाराम रचने, जो सासन का बल गया घटरे, मन सिकाराम रचने, जो सासन का बल गया घटरे, मन सिकाराम रचने, जो सासन का बल गया घटरे, मन सिकाराम रचने, जो सासन का बल गया घटरे, तेर सुनी थी पल में, ग्राह गज को कर लिया पल में, प्रभु तेर सुनी थी पल में, प्रभु तेर सुनी थी पल में, प्रभु तेर सुनी थी पल में, प्रभु जल में हुए प्रग तरे, तेरे संकत जाएंगे, हरिदास कु संगती तजले, नितसत संगती में सजले हरिदास कु संगती तजले, नितसत संगती में सजले हरिदास कु संगती में सजले, नितस भजले ना गर न तिरे तिरे संगती तजले नितस भजले ना गर न तिरे तिरे संकत जाएंगे का तिरे तिरे संकत जाएंगे का तिरे मन सिताराम सिताराम रतने स्री भगवन्नाम महराज की जय तेरी लीला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिरदारी तेरी लीला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिरदारी तेरी लीला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिरदारी तेरी जानत नहीं गूढ गति तुमरी ब्रह्मा अरत्र पुरारी जानत नहीं गूढ गति तुमरी ब्रह्मा अरत्र पुरारी मैं अति मूढ मंद मत तापे मैं अति मूढ मंद मत तापे विपदाने मत मारी मेरे जीवन धन गिरदारी तेरी लीला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिरदारी बाल दशा में तजगे मों को पिता और महतारी बाल दशा में तजगे मों को पिता और महतारी भैया भगवत बिमुख मिलो और और भोजाई लड़हारी मेरे जीवन धन गिरदारी तेरी लीला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिरदारी गुर्जर देश लोग पाखंडी संतन को देगारी गुर्जर देश लोग पाखंडी संतन को देगारी कंठी माला तिलक देखिके कंठी माला तिलक देखिके निंदा करत पचारी मेरे जीवन धन गिरदारी तेरी लीला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिरदारी तेरी लीला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिरदारी ऐसे कुल में पठ़ई मोई मेरे गिर्धर कहा बिचारी नरसी को तो रुचे भक्ती सत संगत लागे प्यारी मेरे जीवन धन गिर्धारी दिला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिर्धारी तेरी लीला जगत से न्यारी मेरे जीवन धन गिर्धारी बदबद सल भगवान की मन सिताराम सिताराम रट रे तेरे संकत जाएंगे कट रे मन सिताराम सिताराम रट रे तेरे संकत जाएंगे कट रे मन सिताराम सिताराम रट रे तेरे संकत जाएंगे फिरना कुस जुलम कमाया प्रहलाद को बहुत सताया फिरना कुस जुलम कमाया प्रहलाद को बहुत सता आए नर सिंग खंब गया फट्रे मन सिताराम सिताराम रट्रे आए नर सिंग तो खंब गया फट्रे मन सिताराम सिताराम रट्रे तेरे संकट जाएंगे कट्रे मन सिताराम सिताराम रट्रे तेरे संकट जाएंगे कट्रे मन सिताराम सिताराम रट्रे ग्राह गज को कर लिया बल में, हरी तेर सुनी थी पल में ग्राह गज को कर लिया बस में, गज तेर सुनी थी पल में ग्राह गज को कर लिया बल में, गज तेर सुनी थी पल में प्रभु जल में हुए प्रगट रे, मन सिताराम सिताराम रट रे तेरे संकट जाएंगे कट रे, मन सिताराम सिताराम रट रे प्रभु जाएंगे कट रे, मन सिताराम रट रे, मन राधिशाम रट रे अब जाएंगे कष्ट सहा, द्रोपदी ने आरत वचन कहा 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 प्रभु जाएंगे कट रे, मन सिताराम रट रे ए मन राधिशाम रट रे हरिदास कु संगत तजले हरिदास कु संगत तजले हरिदास कु संगत तजले और भजले नागर नट रे तेरे संकट जाएंगे कट रे और भजले नागर नट रे संकट रे